नमस्कार दोस्तों, अलीराजपुर लाइव में आपका स्वागत है। मैं इस समय मौजूद हूँ अलीराजपुर जिले के सबसे बड़ी ग्राम पंचायत नानपुर में, जहाँ मुक जहाँ दो पंचायतों के बीच में बसा है यह नानपुर मुक्तिधाम, जहाँ पूरी तरीके से स्थिति हमने देखी है तो पूरी तरीके से अव्यवस्थित बना हुआ है। और किस तरीके की अव्यवस्था के कारण यहाँ पर आज सभी गांव के प्रमुख जो है, जिस नानपुर के बागडोर संभाल रखी है, उसी बागडोर के प्रमुख हमारे साथ मौजूद हैं। कौन कौन मौजूद है, कौन सभी समाज से है और इन समाजों से हम पूछेंगे कि इस मुक्तिधाम को लेकर इनका क्या कहना है। हमारे साथ मौजूद है वाणी समाज के पूर्व अध्यक्ष महेंद्र जी वाणी, जो नगर में सेठ के नाम से भी जाने जाते हैं। मुक्तिधाम को लेकर क्या कहना है आपका?
नानपुर ग्राम पंचायत में मुक्तिधाम बना हुआ है, नाम है केवल, और यहाँ पर पूरी अव्यवस्थितता है, न बाउंड्री वाल है, न गेट है, न कोई यहाँ पे सुरक्षा की दृष्टि से कुछ भी नहीं है। सामान चोरी हो जाता है, लकड़ी चोरी हो जाती, और जो सीढ़ी बनी हुई है वो भी गलत दिशा में है। तो हम लोग इसलिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि इसका जिर्णोद्धार हो।
क्या माली समाज की ओर से भी हमारे साथ यहाँ पर मनीष गजानंद जी माली है, जो माली समाज के अध्यक्ष और नेतृत्व करते हैं। मनीष जी, इस मुक्तिधाम को लेकर क्या कहना है आपका?
देखो, इस मुक्तिधाम के बारे में मैं ज़्यादा तो नहीं कहूँ, फिर भी ये मुक्तिधाम 2013 में निर्मित हुआ था, जो ग्राम पंचायत नानपुर और ग्राम पंचायत धोलखेड़ा के मध्य ये हमारा मुक्तिधाम लगता है। वो यहाँ पर सभी समाज के वर्ग के लोग हैं, वाणी समाज, माली समाज, राठौड़ समाज, प्रजापत समाज। अंतिम यात्रा जो होती है वो इस इसी मुक्तिधाम पर लाते हैं। यहाँ पर किसी प्रकार की व्यवस्था नहीं है। एक शेड बना हुआ है, वो भी जर्जर हो चुका है और सौदा के लिए एक कैंची है, वो भी मरम्मत से टूटी हुई है। यहाँ पर किसी प्रकार की व्यवस्था नहीं है। पानी के लिए हमें यहाँ पर टैंकर लाना पड़ता है और टैंकर के साथ में यहाँ पर जब गांव से आते हैं तो किसी प्रकार की यहाँ पर सुविधा उपलब्ध नहीं होती है। सुविधाओं के साथ साथ यहाँ पर वाल, बाउंड्री वाल नहीं है या किसी प्रकार का के पेड़ पौधे भी नहीं है यहाँ पे लगे हुए।
मैं कई वर्षों से देख रहा हूँ कि इस मुक्तिधाम को सही तरीके से संचालित नहीं हो रहा है। शासन प्रशासन और राजनीतिक दल भी इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। पूर्व में भी जब 2008 से हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर डेड बॉडी को धार जिले के कोटेश्वर में ले जाकर अंतिम संस्कार किया जाता था, जो कि 50 किलोमीटर दूर है। और उसके बाद 2013 से यहाँ पर मुक्तिधाम की शुरुआत हुई, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर आज तक कोई व्यवस्था नहीं की गई। मैं बताना चाहूँगा कि मुक्तिधाम का आज तक यहाँ पर कोई गेट नहीं बनाया गया है। उसके बाद में परिजनों के बैठने के लिए कोई स्थान व्यवस्थित नहीं है। एक स्टैंड बनाया है, लेकिन लगभग पाँच से सात हज़ार की जनसंख्या में जबकि दोनों पंचायतों के बीच में ये बना हुआ है। काफ़ी संख्या में लोग अपने परिजन को लेकर आते हैं और उनको बैठने की कुछ भी व्यवस्था नहीं दी जाती है। यहाँ पर चार से पाँच समुदाय रहते हैं, माली समाज, राठौड़ समाज, वाणी समाज, जैन समाज, प्रजापत समाज। ऐसे में कई बार ऐसा भी देखा गया है कि एक से दो डेड बॉडी आने पर उसे एक डेड बॉडी को छः से सात घंटे तक रास्ता देखना पड़ता है। जब तक कि पहली बॉडी का अंतिम संस्कार नहीं किया जाता है उसे स्थान नहीं मिलता। यह बहुत ही बुरा मंजर होता है और ये कई बार हमारे द्वारा देखा गया है, कोरोना काल में भी देखा गया है। इसी पर बारिश के समय में हमने देखा है कि एक सेट के नीचे एकत्रित नहीं हो पाते परिजन, अन्य समाज के लोग परेशान होते हैं। छायादार वृक्ष का अभाव है, वाल बाउंड्री नहीं है और कई ऐसी समस्याएं हैं जिसे मैं प्रशासन का और हमारे राजनीतिक दलों का ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा।
क्या इंसान को मरने के बाद भी मुक्ति यहाँ मिलती है? तो आप देख ले किस तरीके से यहाँ इंसानों की मुक्ति मिलती है। गुरु पुराणों में या हिंदू शास्त्रों में कहा जाता है कि इंसान को मरने के बाद मुक्ति मिलती है, लेकिन मुक्ति नहीं, यहाँ पर बहुत दुखी, दुख की स्थिति को देखना पड़ता है परिजनों को, मृत के, मृतक के परिजनों को भी। ऐसी और हमारे साथ ऐसी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे अलीराजपुर लाइव से नानपुर से जितेंद्र वाणी की रिपोर्ट।